मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience चैनल पर। St Xavier College Ranchi intermediate entrance exam से रिगार्डिंग डाउट पूछने के लिए कम्युनिटी सेक्शन में पोस्ट किया था और यहां पर काफ़ी सवाल आ चुके हैं, तो चलिए एक एक करके आंसर करता हूं। सबसे पहला सवाल है, I had score good marks in the mock entrance exam but I want to know whatever the question will be harder than the mock test और it will be the same type. तो देखिए, काफ़ी बच्चों ने Telegram पर जो है मॉक टेस्ट का जो है स्क्रीनशॉट भेजा है, मैंने उसको देखा, ऑब्जर्व किया। उसमें जो जीके का पोर्शन से जो सवाल पूछे गए हैं, जैसे सबसे लंबी नदी क्या है, इस टाइप का जो सवाल है आपका, इंग्लिश पोर्शन से जो ग्रामर का जो फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है, ये दोनों इंग्लिश और जीके का पोर्शन जो है सो ऑलमोस्ट सेम लेवल का है, जैसा आपका एंट्रेंस एग्जाम में देखने को मिलेगा। बाकी मैंने वहाँ पे मैथ का बहुत एकदम बच्चा वाला पहला दूसरा वाला लेवल का क्वेश्चन ऑब्जर्व किया, और बाकी आपका केमिस्ट्री है, बायो है, इस सबसे क्वेश्चन ही देखने को नहीं मिला मुझे। तो, तो वहाँ पर आप समझ लीजिए मैथ, केमिस्ट्री और बायो का सवाल ही नहीं था, और ना ही सोशल साइंस से कोई सवाल देखने को मिल रहा था। बस आपका जीके और इंग्लिश का जो सवाल था वो सेम डिफ़िकल्टी लेवल का जैसा एंट्रेंस में एग्ज़ाम में था। तो ये बस एक नॉर्मल टेस्ट था आपके एक्सपीरियंस के लिए। यहाँ पे आप गुड स्कोर कर रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, काफ़ी इजी सवाल था, ठीक है। इससे काफ़ी डिफ़िकल्ट सवाल आपको देखने को मिलेगा, पर घबराना नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि नीट लेवल का सवाल आपको देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं रहता है। नॉर्मल जो आप टेंथ लेवल में जो भी टॉपिक है जानते हैं उसी टाइप का सवाल पूछा जाएगा जो नॉर्मली आप सुने हैं या टीचर आपको फोकस करने के लिए बोला है। जैसे मैं यदि बायो का बात करें तो अमीबा के बारे में सुनते आ रहे हैं, तो वहाँ से सवाल आपको पूछ पूछे जा सकते हैं। सर प्लीज़ ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे होगा, सारा प्रोसेस बताइए। सेम जैसा कि आपने मॉक टेस्ट दिया वैसा ही होगा, बस आपने घर में बैठे मॉक टेस्ट दिया है और आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो आपका संत जेवियर कॉलेज इंटरमीडिएट सेक्शन का क्लासरूम में बिठा करके लिया जाएगा और वहाँ पे कुछ गाइडलाइन रहेगा। एडमिट कार्ड आएगा जिसमें कुछ खास नया चीज़ नहीं रहेगा, उसमें बस एंट्रेंस एग्ज़ाम का टाइम टेबल दिया रहेगा, ठीक है। तो वहाँ पे सिंपली आपको सेंटर पर टाइम से पहले पहुँचना है, सेंटर पर आप बैठ जाएंगे। इसी तरह आपको मोबाइल में यही सेम लिंक दिया जाएगा जो अभी मैंने शेयर किया है आपके साथ, वही लिंक ओपन करने का रहेगा। उसके बाद आपको एप्लीकेंट कोड या फिर जो भी वो डालने के लिए बोलेंगे वो डालना है। उसके बाद आप इजीली लॉगिन कर पाएंगे। हो सकता है डेट ऑफ बर्थ आपका पासवर्ड के तौर पर डालने के लिए बोला जाए, तो डालने के बाद आप लॉगिन कर पाएंगे और सबका एग्ज़ाम जो है शुरू हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे बता दूँ कुछ बच्चे परेशान हो जाएंगे कि सर यदि बीच में एग्ज़ाम कट जाए या कुछ हो जाए तो क्या करेंगे। टेंशन नहीं लेना है, आपका 40 मिनट का 40 मिनट आपको दिया जाएगा। यदि आप बीच में 5 मिनट के लिए आपका मोबाइल बंद भी हो जाता कोई टेंशन नहीं, आप जहाँ से एग्ज़ाम बंद किए थे वहीं से एग्ज़ाम शुरू होगा और आपको पूरा 40 का 40 मिनट दिया जाएगा। और जब तक सबका एग्ज़ाम ख़त्म नहीं हो जाता किसी को बाहर निकलने नहीं दिया जाएगा। तो आपको घबराना नहीं है, कुछ हो जाता है तो तुरंत इन्विजिलेटर से कॉन्टैक्ट कीजिए और परेशान नहीं होना है, पैनिक होने का कोई दिक्कत बात नहीं है।
नेक्स्ट है सर एडमिट कार्ड कब आएगा? तो एडमिट कार्ड आने का जो एक्सपेक्टेड डेट है मेरे द्वारा वो दस जून को है, ठीक है। एक दिन लेट भी हो सकता है और मे भी यदि किस्मत बहुत ज़्यादा अच्छा रहा तो एक दिन पहले आ सकता है, लेकिन दस जून को ही आएगा और ज़्यादा चांस है कि लेट हुआ तो ग्यारह को नौ को आने का बहुत कम चांस है। Entrance exam C B S E JAC pattern पर होगा सर, प्लीज़ टेल मी। कोई ऐसा खास नहीं है कि सी बी एस ई या जैक पैटर्न पर होगा, जैसा कि मैंने अभी पहले ही बताया कि जो आपका फैमिलियर टॉपिक है वहीं से क्वेश्चन आता है। जैसे मैं आपका मैथ में है तो एलसीएम है, एचसीएफ से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलता है, उसके बाद लीनियर इक्वेशन से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलता है। अब बायो में है तो आपका रिस्पिरेशन कैसे होता है और ऑक्सीजन का कैरियर कौन करता है, हीमोग्लोबिन का क्या रोल है, अमीबा कैसे अपना फूड पकड़ता है, ये सब नॉर्मल, पेड़ पौधे कैसे अपना भोजन बनाते हैं, भोजन बनाने के लिए क्या क्या मटेरियल का ज़रूरत पड़ता है, यही सब नॉर्मल क्वेश्चन आपका रहेगा। अब इतना बेसिक आप जानते हैं तो आराम से निकल जाएगा, आप ये भी नहीं जानते हैं तो फिर प्रॉब्लम होगा। हिंदी के लिए क्या पढ़ाई करें हम? आप एक बार हिंदी का ग्रामर जो पोर्शन है उसको रिवाइज कर लें और कोई स्पेशल चीज़ पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, आराम से हो जाएगा। वैसे भी आर्ट्स का काफ़ी सीट होता है और कंपटीशन काफ़ी नॉर्मल रहता है, आराम से सिलेक्शन होगा। आप यदि एवरेज बच्चा होंगे और टैलेंटेड बच्चा होंगे तो आराम से सिलेक्शन होगा। अब तैंतीस परसेंट लाना जो पासिंग मार्क्स है वो भी नहीं ला पाते हैं आप, तो दिक्कत होगा। साइंस का एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होगा? साइंस का एंट्रेंस एग्ज़ाम देखिए तेरह से पंद्रह तारीख आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम का डेट दिया हुआ है, इसी के दौरान कभी भी आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हो सकता है। बेसिकली साइंस का शेड्यूल पहले रहता है, उसके बाद आर्ट्स और कॉमर्स का रहता है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि तेरह तारीख को ही आपका एग्ज़ाम रहेगा। सर एडमिट कब कब आएगा? तो दस जून को बताया मैंने, दस जून को आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसमें कुछ खास नया चीज़ नहीं रहेगा, बस टाइम टेबल दिया रहेगा। सर मॉक टेस्ट का शेड्यूल कब आएगा? मॉक टेस्ट तो हो रहा है, सब लोग दे रहे हैं। यदि आपको दिक्कत हो रहा है कैसे देना है, Telegram का लिंक कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां ज्वाइन कीजिए, बच्चे आपको गाइड करेंगे, स्क्रीनशॉट शेयर कीजिएगा, वो आपको गाइड करेंगे और फिर आप टेस्ट दीजिए। सर प्रैक्टिस टेस्ट कैसे दें पता नहीं चल रहा है, वही मैं बता रहा हूँ, Telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर बच्चे आपको गाइड करेंगे स्क्रीनशॉट के थ्रू और आप दे पाएंगे। What topic should I study for math? Math के लिए देखिए वही मैंने बताया, एलसीएम है, एचसीएफ है, लीनियर इक्वेशन है। वैसा सवाल नहीं पढ़िएगा जिसमें चार से पाँच से ज़्यादा स्टेप है। देखिए सवाल को आपको चालीस सेकंड के अंतर्गत ही बनाना है। अब आपको दे देगा बहुत डिफ़िकल्ट एरिया निकालने के लिए, सरफेस एरिया निकालने के लिए, दो ऑब्जेक्ट में से एक एरिया घटा करके दूसरा का एरिया निकालने के लिए, तो ये सब क्वेश्चन बनाना पॉसिबल नहीं है चालीस सेकंड में। तो लेंदी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, वैसा ही क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आप चालीस सेकंड में बना सके, ठीक है। तो वैसा ही क्वेश्चन पढ़िएगा, वैसा ही टॉपिक जो चालीस सेकंड में सॉल्व किया जा सकता है। जैसे मैं नंबर सिस्टम से आपको क्वेश्चन दे देगा, नंबर का प्रॉपर्टीज क्या है, इरेशनल नंबर क्या होता है, रेशनल नंबर क्या होता है, इस टाइप से जो सवाल है और उसका प्रॉपर्टी दिया रहेगा, आपको क्लिक कर टिक करना रहेगा। इसके अलावा एच सी एफ और एल सी एम से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, तो इसको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इसके बारे में जितना भी मेथड है सब मेथड से बनाने का प्रैक्टिस कर लीजिएगा। लीनियर इक्वेशन है वो पढ़ लीजिएगा, पॉलीनोमियल इक्वेशन है, ये सब जो है आपको पढ़ लेना है। अब trigonometry, sine theta, cos theta, ये सबसे सवाल नहीं पूछा जाएगा और ना ही आपको दो ट्रायंगल है, इसमें ये एंगल इतना है, ये एंगल इतना है, तो उस ट्रायंगल का ये वाला एंगल कितना होगा, इस टाइप का सवाल आपको नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, ट्रायंगल का नॉर्मल जो प्रॉपर्टीज है उससे सवाल देखने को मिलेगा। तो नॉर्मल सवाल पूछा जाएगा, ऐसा कुछ हार्ड डिफ़िकल्ट नहीं रहता है। ऐसा कैसा रहेगा जो 40 सेकंड में आप बना सके, तो वैसा ही क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिएगा जो 40 सेकंड में बन सके। Can you please tell me what is the minimum marks required in the entrance exam. देखिए, एंट्रेंस एग्जाम पास करने का कोई मिनिमम रिक्वायरमेंट नहीं है। बस फॉर्म भरने का जो पहले पचपन परसेंट था साइंस का, वो अभी फ़िलहाल के लिए पैंतालीस परसेंट कर दिया गया है, ठीक है। और एंट्रेंस एग्ज़ाम पास करने का कोई मिनिमम मार्क्स यहाँ पर नहीं है, जो भी लाते हैं ठीक है। आप अच्छा मार्क्स लाएंगे और आपका टेंथ बोर्ड में अच्छा मार्क्स होगा तो सिलेक्शन होगा, नहीं है तो नहीं हो पाएगा। सर क्या एंट्रेंस टेस्ट का लेवल डिफ़िकल्ट होगा? नहीं, डिफ़िकल्ट नहीं रहता है, मॉडरेट रहता है, नॉर्मल रहता है, बहुत ज़्यादा इजी भी नहीं रहता है, ठीक है, मॉडरेट रहता है। मतलब मैंने बार बार यही बोल रहा हूँ, अपने टेंथ लेवल में जो भी टीचर आपको बोला है, जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, उसका सारा फैक्ट आपको याद है तो आराम से एग्ज़ाम निकल जाएगा, चाहे मैथ हो, साइंस हो या कोई भी सब्जेक्ट हो। सर टाइम लिमिट ख़त्म होने के बाद आंसर ऑटो सबमिट हो जाएगा क्या? हाँ बिल्कुल ऑटो सबमिट हो जाएगा। आपको सबमिट आदि आप सबमिट कर देते हैं तो बढ़िया बात है, नहीं कर पाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, ऑटो सबमिट हो जाएगा। हर तीन मिनट में आपका जो भी आप टिक मारे हैं वो अपडेट होते रहेगा, सर्वर में अपलोड हो जाएगा हर तीन मिनट में, ठीक है। और जब एग्ज़ाम ख़त्म होगा तो ऑटोमेटिक सारा आंसर अपलोड हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा ऑटोमेटिक, तो आपको उसके लिए घबराना नहीं है। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि पाँच दस सेकेंड बचा करके आप ही सबमिट कर दें। कितने सेट होते हैं पेपर में या सारे सेम क्वेश्चन होता है? सारा सेम क्वेश्चन रहता है, सबका सबका क्वेश्चन सेम ही रहेगा, बस सबका सीरियल नंबर चेंज कर देगा। जैसे मैं आपका चालीस नंबर में क्वेश्चन नंबर चालीस में जो क्वेश्चन पूछा है वो दूसरा आदमी का क्वेश्चन नंबर वन में हो सकता है, तीसरा का क्वेश्चन नंबर टू में हो सकता है और चौथा का क्वेश्चन नंबर दस में सेम क्वेश्चन हो सकता है। तो इधर उधर कर दिया जाता है ताकि आप दूसरा का झाँक करके आंसर टिक ना मार सके। सबका पेपर सेम रहेगा, बायो का सेक्शन वाले का सबका सेम रहेगा, मैथ वाले का सबका सेम रहेगा, बस क्वेश्चन का सीरियल नंबर जो है सो चेंज कर दिया जाता है। और बाकी सारा डाउट यहाँ पे ख़त्म हो गया है। Thank you, signing off.